राम नगरी आयोध्या पहुंचे अपरमुख सच्चिफ संजय भूसे रडडी ने दर्शन नगर मेडिकल कॉलेज के साथ के एम शुगर मिलका निरिक्षन किया इस दौरान अपरमुख सच्चिफ को निर्माण में कमिया मिली जिसको लेकर वे नाराज दिखे तक्नीकी इंजीनियर को निर्देश देते हुए कहा कि निर्मार की गुर्बत्ता पर विशेश ध्यान देने की जरूरत है उन्होंने कहा कि मरीजों के लिए स्वास्त वसुविदा बहुत जरूरी है इस समय मेडिकल कॉलेज में एक शिफ्ट में काम चल रहा है कारे में गदी देने के लिए दो शिफ्ट में काम करने की निर्देश दिये गए है शासन की निर्देश अनुसार तीन महीने के अंदर काम पूरा करने की निर्देश दिये गए है हलाकि तीन महिने में भी कारे को पूरा करने में अपर मुक्सचिव ने शंका जताई है जो सरकारी बिल्डिंग बनती है तो सरकार का काफी इसमें निवेश होता है पैसा पूरा लगता है और गुनवत्ता भी पूरी मिलनी चाहिए तो उस पर तवज्जो हमारे अधिकारी और जो तक्निकी हमारे इंजिनियर साहबान है उनको इस बात का पर ध्यान रखने के लिए वो ही मैं देखने आया हूँ कुछ छोटी मोटी कमिया मिली है जो अभी निर्मान सर्प है तो भी सुधारी जा सकती है और उनको सुधारने के लिए मैंने का हूँ और उसी के साथ-साथ गुनवत्ता पर पूरा जोर देते हुए क्योंकि मेडिकल कॉलेज है बाद में यहां कई पेशन्ट आएंगे उनको असुधा नो किसी भी प्रकार का इस बात का बहुत ध्यान रखने के आवशकता है और उसी के मद्दे नजर है एक महत्कुर बात यह है कि हमें घ्दिकल कालेजेश की और हॉस्पिट्ल्स की बहुत जरुवत है जनता को यह सुभी दा सुभीदा स्वास्वएदा देने के लिए influences कि यह हैं मिखलब दूपला अगा शच्छिफ्ट में काम चल रहा हैым कि इसमें एक में उक्ष्फ में लगम कराई तो इसके काम को आपधी